नमस्कार, बहुत स्वागत आपका। आप देख रहे हैं the News, आपके साथ मैं सृष्टि मिश्रा। 22 फरवरी को Uttar Pradesh का बहुत बड़ा दिन माना जा रहा है। Uttar Pradesh का पर्व कह लीजिए, क्योंकि योगी सरकार 22 फरवरी को अपना बजट पेश करने वाली है। बड़ी खबर आज की आपको बता दें कि कहा जा रहा है कि योगी सरकार, एक कहावत है, यूपी और योगी उपयोगी। अब देखने वाली बात होगी कि बजट में इसका कितना ज्यादा जमीनी स्तर पर कारगर साबित होता है ये कथन। पहले आपको बता दूं कि योगी सरकार ने यह ऐलान किया है कि पांच सालों तक यूपी का जो बजट होगा उसका अनुमान ये लगाया जा रहा है कि ट्रिलियन डॉलर अर्थव्यवस्था बनने जा रहा है यूपी। सात लाख करोड़ का ये बजट होने वाला है। चलिए पूरे विस्तार से जान लेते हैं, क्योंकि विपक्ष की भी ड्रामेबाजी शुरू हो चुकी है। और इसी मुद्दे पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता SN Singh जी मौजूद है। सर, सबसे पहले बहुत स्वागत आपका हमारे चैनल में।
जी धन्यवाद।
सर, सबसे पहले तो ये बताइए कि ये बजट सात लाख करोड़ का होने वाला है, यूपी की जनता को कितना बड़ा सौगात?
देखिए, ये तो आप अनुमान लगा रही हैं, जब तक बजट पेश ना हो तब तक मैं तो ऐसा नहीं कर सकता हूं कि हो सकता है इससे भी ज्यादा का बजट हो क्योंकि ये बहुत ही सुंदर बजट होगा और ये ऐसा बजट होगा जो आज़ादी के बाद से Uttar Pradesh में उतना बड़ा बजट नहीं रहा।
हाँ। जी, हम्म।
इसके पहले भी आप देखे होंगे छह लाख हजार करोड़ से अधिक का बजट सरकार ने पेश किया था, अभी पिछला जो बजट हमारा था।
ठीक है। हम्म। हम्म।
और सर्वांगीण विकास का बजट होगा, महिलाओं की सुरक्षा का बजट होगा, किसानों की खुशहाली का बजट होगा, रोजगार का बजट होगा।
हम्म। हम्म।
ऐसा बजट होगा जो गांव, गरीब, किसान सबको खुश करने वाला बजट होगा। क्योंकि आप देख रहे होंगे कि विपक्ष अभी से हंगामा करने लगा।
बिल्कुल।
विपक्ष ये कह रहा है कि ये 2024 को ध्यान में रख के बजट बनाया जा रहा है। मैं तो कह रहा हूं ये तो अच्छी बात है। 2024 में हमें वोट कौन करेगा? जनता करेगी।
हाँ।
अगर हमारे बजट से, हमारी योजनाओं से जनता खुश है तो हम तो जनता को खुश करने के लिए बजट बना रहे हैं। हम विपक्ष और विरोधी को खुश करने के लिए बजट तो नहीं बना रहे हैं।
हम्म। जी। अच्छा, SN Singh जी, कहा जा रहा है कि कहीं ना कहीं एमईओ को जितने भी धरातल पर काम होने वाले हैं उसकी शुरुआत हो चुकी है। सबसे बड़ी कवायद तेज है किसानों के लिए, जिस पर यह इल्जाम लगता है योगी सरकार पर, खासतौर पर अखिलेश यादव कहते हैं किसानों के तो है ही नहीं। ये बताइए SN Singh जी, किसानों को कितनी नई बदलाव देखने को मिलेंगे, उनके किसानों के सुधार के लिए उपयोगी सरकार क्या करने जा रही है?
देखिए, किसान क्रेडिट कार्ड योजना की शुरुआत आपके चैनल के माध्यम से सभी दर्शकों को बताना चाहूंगा।
हाँ।
ये भारतीय जनता पार्टी की देन है। जब स्वर्गीय अटल बिहारी वाजपेयी जी की सरकार रहती है केंद्र में, तो किसानों की खुशहाली के लिए किसान क्रेडिट कार्ड योजना ले आई जाती है, जो पूरे देश में लागू है।
हाँ। ठीक है। हम्म।
और मैं कह रहा हूं उसके बाद अगर किसान सम्मान निधि देने का कार्य कोई कर रहा है तो आदरणीय प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में किया जा रहा है।
हाँ। हम्म।
और यही विपक्ष की लोगों ने ये आवाज उठाई थी, शोर मचाए थे, झूठे बात किए थे, ये तो कुछ दिन के लिए है, ये तो समाप्त हो जाएगा, ये तो चुनाव के लिए है।
हाँ।
लेकिन किसानों के हित के लिए कार्य करने वाले, अंत्योदय की परिकल्पना को पूरा करने वाली यह भारतीय जनता पार्टी की पारदर्शी, ईमानदार, जवाबदेह सरकार है।
हम्म। हम्म।
आज देखिए Uttar Pradesh में क्या नहीं है, एक गरीब को क्या चाहिए?
हम्म। हम्म।
आवास चाहिए।
हम्म।
सबसे ज्यादा आजादी के इतिहास में अगर कोई आवास देने का कार्य किया तो भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने 2017 से और 22 की जो कालखंड था उसमें 42 लाख आवास देने का कार्य किया गया।
हम्म। हम्म। हम्म।
शहरी आवास को छोड़ दिया जाए, केवल ग्रामीण आवास की बात कर रहे हैं हम।
ठीक है।
उसके बाद गरीब को क्या चाहिए? बिजली चाहिए। मुफ्त बिजली कनेक्शन देने का कार्य किए, सौभाग्य योजना के द्वारा गैस कनेक्शन देने का कार्य किए।
हम्म।
और अगर एक गरीब बीमार होता है, 5 लाख रुपए मुफ्त में उसको दवा कराने का की योजना जो लेकर आई भारतीय जनता पार्टी की सरकार आई।
हम्म। हम्म।
और मैं कह रहा हूं उसके बाद अगर गरीब भूखे ना सोए, कोरोना जैसी आपदा चल रही थी, उन लोगों के लिए भी जो योजना चलाया गया, इस नाते पूरे देश के लोगों का विश्वास है आज आदरणीय प्रधानमंत्री जी पर और आदरणीय मुख्यमंत्री जी पर।
हम्म। हाँ। हम्म। हाँ।
Uttar Pradesh में हमने वादा किया था, सड़कों का जाल आज सबसे ज्यादा अगर देश में कहीं है Uttar Pradesh में।
अच्छा।
सबसे बड़ा एक्सप्रेसवे वाला राज्य कोई है Uttar Pradesh.
हाँ। हम्म।
सबसे ज्यादा एयर कनेक्टिविटी वाला राज्य कोई है Uttar Pradesh. Defence corridor Uttar Pradesh, rapid rail Uttar Pradesh, Amul की फैक्ट्री Uttar Pradesh. इतने कार्य हो रहे हैं, आप देखेंगी, मुझे लगता है कि ये Uttar Pradesh जहां अपराधियों के नाम से जाना जाता था, वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट, प्रत्येक जिले की एक अपनी विकास की पहचान है।
हम्म। हम्म। अच्छा।
ऐसे Uttar Pradesh जहां निवेशक आ रहे हैं, क्योंकि निवेशक किसी पार्टी के नहीं होते, निवेशक वहां आते हैं जहां सुरक्षा होता है, जहां विश्वास होता है, जहां भरोसा होता है।
हाँ।
मुझे लगता है कि देश ही नहीं दुनिया के निवेशक अगर Uttar Pradesh की तरफ अपना रुख कर रहे हैं तो ये विकास और सर्वोत्तम विकास का Uttar Pradesh है।
अच्छा, देखिए आपने निवेश की बात कर दी कि यूपी में बड़ा निवेश होने वाला है। अच्छा SN Singh ji, आपसे ये जानना चाहूंगी, अखिलेश यादव क्यों कह रहे हैं कि निवेश तो नहीं, लेकिन सबसे पहले योगी को जातिगत व्यवस्था को समझना पड़ेगा। यूपी वो राज्य है जहां पर जाति को महत्वता दी जाती है। अखिलेश यादव ने, और हालांकि उन्होंने रामचरितमानस की बात पर किनारा कर लिया, कहा कि सदन के अंदर मैं जवाब दूंगा, लेकिन SN Singh ji बताइए BJP क्या करेगी इस पर? कह रहे हैं कि योगी को जातिगत मतगणना समझने की जरूरत है, वैसे भी वो मुख्यमंत्री ऐसे हैं जो बाहर राज्य से आए। सबसे पहले तो इस तंज पर क्या आप जवाब देना चाहेंगे वो बताइए।
देखिए, सामाजिक भेदभाव को बढ़ावा देने का कार्य भारतीय जनता पार्टी नहीं करती है।
अच्छा।
हम सामाजिक न्याय के सिद्धांत के प्रतिपादन की बात करते हैं और वो क्या करते हैं, वो समाज में जहर घोलने का कार्य करते हैं, क्योंकि उसी की शिक्षा ग्रहण की है।
हाँ। हम्म। हम्म।
उनके समय में हल्ला बोल होता था। ये हल्ला बोल क्या होता था?
हाँ।
जो जमीन सरकारी है वो जमीन हर हमारी है, वो कब्जा कर लेने का कार्य होता था।
हाँ।
उनके समय में जो गठबंधन होता था उसके बाद गेस्ट हाउस जैसा कांड होता था।
हम्म।
ये भारतीय जनता पार्टी की सरकार है और मैं तो कह रहा हूं यहाँ तो जाति धर्म की बात ही नहीं, मत मजहब की बात ही नहीं, सबसे सुंदर हमारा नारा है सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास और सबका प्रयास।
हाँ। हम्म।
जो सड़कें बन रही हैं वो जाति धर्म देखकर नहीं बन रही हैं। जो आवास योजना ले आ रहे हैं, जो बिजली ले आ रहे हैं, जो हर घर जल नल योजना चल रहे हैं, जो बुनियादी ढांचे के विकास हो रहे हैं, वो जाति और धर्म देखकर नहीं होता।
हाँ।
और मुझे लगता है कि ये जो आने वाली पीढ़ी है और जो समझदार लोग हैं, प्रबुद्ध वर्ग लोग, वो सभी लोग ये मान रहे हैं कि विकास के कार्य होने चाहिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
और विकास के कार्य के नाते भारतीय जनता पार्टी को 2014 से केंद्र में और 2017 से Uttar Pradesh में अपना अपार समर्थन दे रहे हैं। और आप देखेंगे Uttar Pradesh का इतिहास बदल गया।
हाँ।
सैंतीस साल में पहली बार जिसकी सरकार थी उसकी सरकार रिपीट हो रही है।
हम्म।
ये विकास की योजनाओं के नाते, क्योंकि लोगों को जातिवाद, क्षेत्रवाद, धर्मवाद, संप्रदायवाद में बांट के कोई कार्य नहीं होता था, केवल लूट होती थी।
हम्म। अच्छा।
सैफई में नाच गाने होते थे, 300 करोड़ रुपए नाच गाने में सैफई में लुटा दिए गए। आपको जान के आश्चर्य होगा और आपके चैनल के माध्यम से दर्शक भी जाना चाहेंगे, महंगाई भत्ता बांटने जाते हैं लोग अपनी सरकार में, 20 करोड़ रुपया महंगाई भत्ता बांटने जाते हैं और 15 करोड़ बांटने में लग जाता है।
हाँ। हाँ। हम्म।
मतलब 20 करोड़ बांटने में 15 करोड़ लग जाता है।
हम्म।
इनके यहाँ लैपटॉप योजना आई थी, वो योजना ही फ्लॉप हो गई, वो 8 लाख कहाँ गायब हो गया किसी को पता ही नहीं। 4 लाख ऐसे लोगों को पेंशन दे रहे थे जो पेंशन धारक थे ही नहीं।
अच्छा।
ये अपने परिवार और जाति को बढ़ावा देने वाली सरकार, एक एसडीएम का रिजल्ट निकलता है, पीसीएस का, वो 80 में से 70 एक ही जाति धर्म के लोग हो जाते हैं।
ठीक है। हम्म।
तो मुझे लगता है हम पारदर्शिता की बात करें, हम शुचिता की बात करें, हम सामाजिक समरसता की बात करके समाज कल्याण के लिए कार्य कर रहे हैं, सभी के खुशहाली के लिए कार्य कर रहे
अच्छा, देखिए सभी की खुशहाली के लिए कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी इस बार यूपी में काम कर रही है। चलिए अंतिम सवाल मैं आपसे पूछ लेती हूं। आपने युवाओं की चर्चा की, टैबलेट योजना कहां गई? अभी कहा जा रहा है कि 2 करोड़ युवाओं को टैबलेट की सौगात देने जा रहे हैं योगी। ये बताइए, एक तरफ अखिलेश यादव कह रहे हैं कि युवा ही नाराज चल रहे हैं, इस तरीके से आपको क्या लगता है युवाओं को कहीं ना कहीं रिझा पाएंगे योगी सरकार?
हैं। देखिए अखिलेश जी, चूंकि मुझे लगता है कि गांव से जुड़े नहीं रहे, एक दादा दादी लोग कहानी सुनाते थे और आप भी वो, उसको वाक्य को आपके चैनल के माध्यम से मैं आपके दर्शकों को बताऊं कि दुख में सुमिरन सब करे, सुख में करे न को, और जो सुख में सुमिरन करे दुख का है को।
हाँ। हम्म। हम्म। हाँ।
आपकी सरकार थी, आपने कोई ऐसा कार्य किया नहीं।
हम्म। हम्म।
भारतीय जनता पार्टी की सरकार जब विकास के कार्य कर रही है, जब रैपिड रेल बन रहा है, जब डिफेंस कॉरिडोर बन रहा है, जब अमूल की फैक्ट्री लग रही है, जब मथुरा का विकास हो रहा है, जब काशी कॉरिडोर बन रहा है, जब अयोध्या में भव्य राम मंदिर बन रहा है, जब भव्य कुंभ का आयोजन हो रहा है, जब इस तरह के काम हो रहे हैं तो आपको दर्द हो रहा है और आप झूठी झूठी बातें कह के जनता को फुसलाना चाहते।
हम्म। हाँ।
क्या जनता देखी नहीं है कि आपके समय में तीन दिन में से 300 दिन कर्फ्यू लगा रहा था।
ठीक है,
आपके समय में अपहरण बात था, अराजकता बात था, जातिवाद था। हमारी सरकार सर्वांगीण विकास के लिए काम कर रही है। मुझे लगता है कि अखिलेश जी की सोच छोटी है, विचार छोटे हैं और वो छोटी बात कह के जनता को गुमराह नहीं कर सकते हैं।
ठीक है,
लगातार जनता उनको जवाब दे रही है। और आने वाले समय में भी आप देखेंगे लोकसभा में पिछली बार पांच सीट थी, इस बार मुझे लगता है कि जीरो सीट ही रहेगी, क्योंकि तीन तो हो ही गए हैं।
हम्म
लेकिन आने वाले समय में आपके चैनल पे बता के जा रहा हूं, अखिलेश यादव जी को Uttar Pradesh से कुछ हासिल होने वाला नहीं है। वैसे भी दिल्ली छोड़कर वो Uttar Pradesh चले गए।
अच्छा ठीक है। देखिए, देखने वाली बात होगी दर्शकों, जहां पर BJP प्रवक्ता SN Singh ने कहा है कि विकास हुआ है, विकास हुआ है, जमीनी स्तर पर लोगों ने इसको सराहा है और जनता के लिए कार्य हुए हैं। देखने वाली बात होगी क्योंकि आपको बता दें बजट पेश होने वाला है, जहां कहा जा रहा है कि आगरा और झांसी में जिस तरीके से मेट्रो की सौगात देने वाले हैं CM Yogi Adityanath, इसके साथ ही बुंदेलखंड के एक्सप्रेसवे को सबसे बड़ी सौगात इस बार जनता के लिए माना जा रहा है। तो देखने वाली बात होगी बजट सत्र को लेकर जनता में कितनी खुशी होती है। और एक तरफ विपक्षी जो दावे कर रहे हैं कि बजट में कुछ नहीं है, खोखला होने वाला है और जनता के लिए कुछ भी नहीं इस बजट में, तो इसका जनता किस तरीके से जवाब देती है। फिलहाल आपका SN Singh जी बहुत बहुत धन्यवाद चैनल से जुड़ने के लिए।